नमस्कार, Hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम दैनिक जागरण से मैटर को लिखने वाले हैं। टॉपिक का नाम है राष्ट्र निर्माण के संकल्प का समय। पाँच सेकंड में हम इसको लिखना शुरू करेंगे। आठ अगस्त 1942 को महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का बिगुल बजाया था। इस आंदोलन ने अंततः 1947 में अंग्रेज़ों की गुलामी से राष्ट्र की स्वतंत्रता का मार्ग प्रशस्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस आंदोलन के 80वें वर्ष में भारत अपनी आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष में यह भी अपेक्षित है कि हम अपनी उपलब्धियों का मूल्यांकन करें, अपनी सफलताओं का उत्सव मनाएँ, जिन मील के पत्थरों को हमने पार किया है उसका गौरव मनाएँ। साथ ही उन चुनौतियों पर भी विचार करें जिनके समाधान हम अभी तक खोज नहीं पाए हैं। इस अवसर पर यह मंथन भी आवश्यक है कि गांधी जी ने अहिंसा को एक दमनकारी हुकूमत के विरुद्ध किस प्रकार एक हथियार बना दिया। अहिंसा उनकी सविनय अवज्ञा का आधार बन गई। किस प्रकार गांधी जी ने लोक नैतिकता का पूरा जीवन दर्शन प्रतिपादित किया और देश भर के लोगों को सफलतापूर्वक उससे जोड़ा। अहिंसा का मूल मंत्र इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह हमारे देश के सभ्यतागत और सांस्कृतिक मूल्यों के निकट है। गांधी जी को स्वाधीनता आंदोलन के उन सभी घटकों का समर्थन मिलता रहा जिन्होंने भारत की स्वाधीनता के लिए अद्भुत साहस के साथ अलग-अलग तरह से संघर्ष किया, लेकिन गांधी जी अहिंसा के पथ पर कभी विचलित न हुए।
मानवता के इतिहास में यह एक अनोखी घटना थी, जिसकी दूसरी कोई मिसाल नहीं थी। भारत का इतिहास बर्बर आक्रांताओं से भरा है, जिन्होंने देश को लूटा और पीछे छोड़ गए विध्वंस का एक लंबा सिलसिला। हमारे इतिहास ने ऐसे षड्यंत्रकारी उपनिवेशवादी देखे, जिन्होंने बांटो और राज करो की नीति के जरिए हमें सदियों गुलाम बनाकर रखा। परस्पर विद्वेष और वैमनस्य के उदाहरणों के बावजूद हमारे इतिहास में पृथ्वीराज चौहान, छत्रपति शिवाजी, महाराणा प्रताप, रानी लक्ष्मीबाई, अल्लूरी सीताराम राजू, वीर पांड्या कट्टाबोम्मन, ललित बोरफुकन और रानी अब्बक्का जैसे तमाम अनुकरणीय उदाहरण भी हैं। हालाँकि राष्ट्रभक्ति, साहस और समर्पण के ऐसे विलक्षण उदाहरण प्रायः स्थानीय स्तर तक ही सीमित रहे। आक्रमणकारी आक्रांताओं और उपनिवेशवादी सत्ता ने प्राचीन भारतीय संस्कृति की जड़ों को उखाड़ने की भरसक कोशिश तो की, लेकिन वे हमारी सांस्कृतिक एकता और सभ्यतागत निरंतरता के सूत्र को तोड़ न सके। निसंदेह आज विश्व मंच पर भारत की प्रतिष्ठा है। एक स्वतंत्र देश के रूप में विगत पिचहत्तर वर्षों में भारत ने विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय सफलताएँ अर्जित की हैं। फिर भी आवश्यक है कि हम अपने लंबे स्वाधीनता आंदोलन से प्रेरणा लें। हमारा स्वाधीनता आंदोलन एक राष्ट्र के रूप में हमारी जिजीविषा, उसके लिए हमारे अदम्य संघर्ष, भविष्य के प्रति हमारी उम्मीदों को दर्शाता है। वह यात्रा आज भी अनवरत जारी है। वही हमें हर क्षेत्र में सफलता के नित नए प्रतिमान स्थापित करने और उनकी प्राप्ति के लिए नए उत्साह से प्रयास करने के लिए प्रेरित करती है। यह जरूरी है कि हम विपरीत परिस्थितियों में भी उन लक्ष्यों के प्रति एकाग्र और निष्ठावान रहें जो हमने अपने लिए निश्चित किए हैं। हमारे पास प्रतिभा की कोई कमी नहीं है। देश की मेधा का लोहा विश्व मानता है। इसलिए आवश्यक है कि भारत आर्थिक, वैज्ञानिक, तकनीकी और मानव विकास के लिए अपनी युवा शक्ति की प्रतिभा और क्षमता का भरपूर उपयोग करे। आज जब हम विभिन्न क्षेत्रों में अपनी उपलब्धियों पर गौरव कर रहे हैं तो इस ऐतिहासिक अवसर पर थोड़ा ठहर कर भविष्य की संभावित चुनौतियों पर विचार कर उनका समाधान खोजने की दिशा में भी सक्रिय हों। हमने लंबे और कठिन संघर्ष के बाद जिस स्वराज को हासिल किया है, उसे अब देश भर में स्थानीय स्तर तक सुराज में बदलना है। गरीबी, अशिक्षा, लैंगिक भेदभाव, भ्रष्टाचार को समाप्त करना है। असमानता को खत्म करना है। यही हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। ऐसे समतामूलक समाज और सुराज के लिए न्यायपूर्ण शासन आवश्यक शर्त है। एकता, समानता और समावेशी हमारी प्राचीन भारतीय सभ्यता सभ्यता में अंतर्निहित सांस्कृतिक आदर्श रहे हैं। एक सशक्त जीवंत भारत के निर्माण के लिए हमें सिर्फ अपने पूर्वजों द्वारा स्थापित आदर्शों का राष्ट्रवाद के भाव से अनुसरण करना है। एक ऐसा भारत बनाना है जो अपनी सामर्थ्य से भली भांति परिचित हो और जो उसका सदुपयोग कर सके। ये डिक्टेशन आठ मिनट पैंतीस सेकंड तक बोला गया है। इस डिक्टेशन में कुछ वर्ड अगर कठिन है तो प्लीज़ आप उनको कमेंट में मेंशन करें, हम उनका आउटलाइन बना के ग्रुप में डाल देंगे टेलीग्राम के। टेलीग्राम ग्रुप को आप सर्च कर सकते हैं हिंदी डिक्टेशन लिख के, बीच में अंडर स्कोर लगा दीजिएगा तो आपको चैनल मिल जाएगा, उसमें आप ऐड हो जाइए और अपनी क्वेरी आप वहाँ पर पुट कर सकते हैं, तो उसका सोल्यूशन हम दे देंगे। और यदि आप पूरा लिख नहीं पाए तो प्लीज़ आप इसको एक बार रिपीट करें और फिर उसके बाद एक बार पढ़ें, यदि आपको लग रहा है कि इस नॉर्मल स्पीड से आपके थोड़ा सा ज़्यादा है तो भी आपको प्रयास करना चाहिए। जब तक आप अपनी रेगुलर स्पीड से आगे नहीं बढ़ेंगे तब तक आपकी स्पीड नहीं बढ़ पाएगी। ठीक, लिखने के बाद पढ़ें और पढ़ने के बाद प्लीज़ टाइप करें। पूरा मैटर ना टाइप करें, फिर भी कुछ मैटर ज़रूर टाइप करें इसमें से। फिर उसके बाद करेक्शन करें कि क्या गलती हो गई हमसे टाइप करने में या हमने क्या गलत लिखा है। इस प्रोसेस को आप हर डिक्टेशन में रिपीट करें। डिक्टेशन नई हो या पुरानी, आपको हर डिक्टेशन लिखनी है। कोई डिक्टेशन एक दिन बाद पुरानी नहीं हो जाती। ठीक, इस बात को आपको हमेशा याद रखना चाहिए डिक्टेशन लिखते समय। और जब आपको लगे स्पीड बहुत तेज़ हो रही है तो प्लीज़ आप पेंसिल को थोड़ा सा हल्के हाथों से पकड़ें और स्पीड को पकड़ने की कोशिश करें। जब आप बहुत तेज़ दबाव देकर पेंसिल पकड़ते हैं तो तेज़ स्पीड में आप आउटलाइन भी गलत बना पाते हैं और लिख भी नहीं पाते हैं। तो इससे बचने का एक ही तरीका है कि प्लीज़ अपना हाथ जो है थोड़ा सा हल्के हाथों से आप अपनी पेंसिल को पकड़ें। जब स्पीड लग रही हो कि अब हमारी रेंज से बाहर जा रही है तो उसको कवर करने के लिए। डिक्टेशन ख़त्म होते ही सबसे पहले उन वर्ड्स पे पहुँचें जो आपको लगा कि इसकी आउटलाइन बिगड़ी और आपको हल्का सा याद है कि हमको ये ये बनाना था, हम ये नहीं बना पाए, तो उसको प्लीज़ आप हिंदी से लिख लें थोड़ा सा या उसको करेक्ट कर लें। ठीक, और वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को, वीडियो को लाइक करें। Thank you very much.